नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं सिंह राशि के मन का डर, अब तक का सबसे बड़ा खुलासा। प्यारे दोस्तों, आज हम ज्योतिष शास्त्र की सहायता से ये पता करेंगे कि आपके मन का सबसे बड़ा डर क्या है। जी हाँ, डर शब्द को सुनकर शायद आपके अंदर का वीर योद्धा जाग उठे और एक स्वर में बोले कि मुझे डर वर नहीं लगता, परंतु देखा जाए तो डर सबको लगता है। जरूरी नहीं कि सभी को डर भूत प्रेतों से लगे। हर मनुष्य को डराने वाली बातें अलग-अलग होती है, जो सदैव भविष्य की चिंता करते समय उसे डराती रहती है। जन्म कुंडली के द्वादश भावों में छठे, आठवें और बारहवें स्थान अत्यधिक समस्या देने वाले होते हैं और इनमें डर का निवास स्थान छठे भाव और आठवें भाव में होता है। छठे भाव से सामान्य डर ज्ञात होता है और आठवें भाव से अज्ञात और छुपा हुआ डर ज्ञात होता है। छठे भाव से उत्पन्न डर सीधे सीधे बारहवें भाव को प्रभावित करता है और आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। आठवें भाव से संबंधित डर आपके भाव को प्रभावित करता है, जिससे आपके आत्मविश्वास में कमी आती है और आप जीवन में तेजी से सफल नहीं हो पाते। अपने डर पर आप विजय प्राप्त करें और इसके कारणों को समझें। इसलिए आज हम आपके सामने ये वीडियो प्रस्तुत करने जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे सिंह राशि और उसके मन के सबसे बड़े डर के बारे में। सिंह राशि राशि चक्र में पांचवें स्थान पर आने वाली राशि है। इस राशि पर सूर्य ग्रह का आधिपत्य आता है और यह अग्नि प्रधान राशि होती है। काल पुरुष के शरीर में सिंह राशि का अधिकार दिल पर होता है। क्रमशः सूर्य, गुरु, मंगल ग्रह, जिसमें सूर्य ऊर्जा नेतृत्व शक्ति का प्रतीक है, गुरु ज्ञान, मान, सम्मान और समृद्धि का प्रतीक है और मंगल रण कौशल और युद्ध में विजय को दर्शाता है। इन तीन मित्र ग्रहों के प्रभाव के कारण इस राशि के पास असीमित शक्तियां होती है, जो कि किसी को भी अपनी ओर स्वतः ही आकर्षित कर लेती है। इनका राशि चिन्ह शेर होता है, इसलिए इनकी सोच और व्यवहार भी शेर जैसा होता है। जिस प्रकार शेर को जंगल का राजा माना जाता है, उसी प्रकार यह भी अपने आप को किसी राजा से कम नहीं समझते। इनके बात करने के तरीके में रोब और अधिकार आप साफ देख सकते हैं। कई बार इनके अधिकारपूर्ण तरीके से बात करने के तरीकों को लेकर इनके ऊपर अहंकारी और घमंडी होने का आरोप भी लगता है, लेकिन समझा जाए तो इनका यह स्वभाव प्राकृतिक माना जाता है। यह कितना भी प्रयास करे, यह दबी और सहमी आवाज में बात नहीं कर पाते। यह साई स्वभाव वाली राशि हर क्षेत्र में अपने आप को आगे रखने की चाह रखती है। जीवन में बेशक कितना भी अभाव हो, यह अपनी पसंद की चीज़ों को लेकर समझौता नहीं करते। इनके सोने के बिस्तर से लेकर ऑफिस में बैठने की कुर्सी यदि कोई और प्रयोग करे तो इन्हें इसमें बहुत आपत्ति होती है। या किसी भी कार्य को विचित्र रूप से करने का प्रयास करते हैं और उसमें सफल भी होते हैं, लेकिन कई बार इनकी कार्यशैली पर प्रश्न उठने लगते हैं और तब ये अपना आपा खो बैठते हैं। इनके व्यक्तिगत जीवन में बेमतलब घुसना इनसे दुश्मनी मोल लेने जैसा होता है। सूर्य, बृहस्पति और मंगल का संयोग इन्हें ईमानदार, बुद्धिमान, कर्तव्यनिष्ठ, निर्भीक, मेहनती और जुझारू बनाता है, जिसके चलते यह जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में तेजी से सफलता प्राप्त करते हैं और शीर्ष स्थानों पर पहुंच जाते हैं। इनकी सफलता और इनके प्रभाव को देख लोग इन जैसा बनना चाहते हैं और इसलिए इनके नेतृत्व व मार्गदर्शन को स्वीकार करते हैं। अपने इन्हीं गुणों के चलते इन्हें जीवन में मान सम्मान, समृद्धि और समाज में एक विशिष्ट स्थान प्राप्त होता है और इसी मान सम्मान, समृद्धि, सफलता शीर्ष पर सदैव रहने के कारण इनका सबसे बड़ा भय उत्पन्न होता है। राजा की सबसे बड़ी पूंजी उसकी प्रजा होती है, जो राजा की आज्ञा अनुसार कोई भी कार्य करती है और प्रत्येक राजा के मन का यह सबसे बड़ा भय होता है कि कहीं प्रजा उनकी आदेश की अवज्ञा या अवहेलना न कर दे। बिल्कुल उसी प्रकार सिंह राशि के जातकों के मन का सबसे बड़ा भय भी अवहेलना या अवज्ञा से जुड़ा होता है। इनके जीवन से जुड़ा कोई भी व्यक्ति इनकी या इनकी आज्ञा की अवहेलना ना करे, इनके बताए मार्गदर्शन को चुनौती ना दे या इन्हें गलत साबित करने की कोशिश ना कर दे और भविष्य में कहीं इनको जो स्थान प्राप्त है वो इनसे छीन ना जाए, यह भय इन्हें सदैव सताता रहता है। इनके अंदर का यही भय असफल होने पर इन्हें और भी ज़्यादा आक्रामक बना देता है। इनके जीवन में कई बार इसी आक्रामकता के चलते कई बड़े हादसे हो जाते हैं, जिसके लिए इन्हें जीवन भर पछताना भी पड़ता है। यह अपने जीवन में मजबूती से और बिना किसी बड़ी गलती के आगे बढ़े, इसके लिए इन्हें आध्यात्मिक ज्ञान भी जरूर प्राप्त करना चाहिए। आध्यात्मिक ज्ञान मंथन से ही आप सदैव शीर्ष पर रहने के विकार से मुक्त हो सकते हैं कि सदैव हमें ही सुना जाए या सदैव हम ही शीर्ष पर रहें। अपने ज्ञान में वृद्धि करने का सबसे अच्छा साधन यह भी है कि अपने आसपास के लोगों की बातों को भी सुनो, उनका चिंतन मंथन करो और फिर निर्णय लो। यदि आप अपने इस सबसे बड़े भय पर विजय पा लें तो आपसे जीवन में कोई भी प्रतिस्पर्धा करने वाला नहीं मिलेगा। परमेश्वर आपके अंदर के सभी विकारों का नाश करे, आप अपने सभी प्रकार के भयों पर विजय प्राप्त करें। इसी के साथ आज आपसे हम आज्ञा चाहते हैं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।